अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ instant mawa recipe, जिसको बनाना है बहुत ही आसान, बहुत ही सिंपल तरीके से बन जाती है। चलिए तो बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हमें चाहिए एक cup milk powder. Milk powder अच्छी क्वालिटी का होना चाहिए। आधा कप होल मिल्क और दो टीस्पून देसी घी। चलिए तो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम गैस ऑन करेंगे और उस पर रखेंगे एक पैन। पैन में हम डालेंगे घी। घी को गर्म होने देंगे। अब हम इसमें डालेंगे दूध। थोड़ा सा चलाएंगे और गर्म होने देंगे। जब हल्का गर्म हो जाए तब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करके दूध पाउडर डालेंगे। लगातार चलाते रहेंगे ताकि गुठलियाँ ना बने। ध्यान रखें अच्छी क्वालिटी का ही दूध लें। अगर दूध अच्छा नहीं है तो हमारा मावा अच्छे से बनेगा नहीं और टेस्ट भी उसका ख़राब होगा। लगातार चलाते हुए इसे गाढ़ा होने तक पकाएंगे। ये गाढ़ा हो चुका है। हमें बिल्कुल ऐसा ही चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं पकाएंगे। ये एकदम सॉफ्ट और स्मूथ डो की तरह दिखना चाहिए। अब हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे और ठंडा करेंगे। अगर इसे हम गुलाब जामुन बना रहे हैं तो फिर ज़्यादा ठंडा नहीं करना है, बस थोड़ा गर्म होना चाहिए। और इसको ज़र्दे में, क़िवामी सेवई में अगर यूज़ कर रहे हैं तो फिर इसको ठंडा कर लें अच्छी तरह से। रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। फिर मिलते हैं इंशाल्लाह एक और नई वीडियो के साथ। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।